सोमवार को देवास एसपी कारेले में जन सहब समू के माध्यम से लेंगिक अपरादों पर अंकुछ लगाने हे तू एक दिवस्य कारेशाला कायोजन किया गया निहारिका सिंग दौरा बताया गया कि वर्तमान में कारेश्तलों पर महिला वपुर्शों की समाने से भागिता रहती है महीं कई बार ऐसी जगा महिलाओं को शूशन होता है और लेंगिक अपरादों को अंजाम भी दिया जाता है इसलिए आज एसपी आफिस में लेंगिक अपरादों पर अंकुष लगाने हितु एक दिवस्य कारेशाला कायोजन किया गया है सर लेंगिंग अप्रादों पर आज कारले में एक प्रशिक्शन कारेशाल आए अजितकी उसमें क्या कुछ सामने आए और किस तरह का प्रशिक्शन रहा पुलिस प्लाग के करबचारियों के लिए जो इतने कामों में संसोधन होते हैं उसे अफडेट रखने के लिए साथ ही स अपरणी जी अपर अपर अपने अपने अडिपी ओ और बाकी भी जो एक इंजी ओ की टीम आई हुए थे जो लगतार पर इसे चड़े रही इसमें सब्स्टन काफी प्रक्रियायन उसके संब्स्में उसको बताया जा रहा है साथ ही साथ क्या प्रवारी कटने या थी उसको जम की संब्स्टलों पर महिला और पुरशों के सामान साब्स्हागीता हो रही है और ूर इसी कारण ये मामले सामने आया है के और स्थल पर महिलाओं को लेंगिक शोषण रसी गटना क्रम सामने आया है जिसको लेकर वर्ष 2013 में केंद्र सरकार ने एक अधीनियम बनाया था आज मैंने इसी अधीनियम के अंतरगत किस तरह की कमेटी बनेगी किस तरह जाज की जाएगी और किस तरह से अनुतोष दिया क्या कुछ प्राथमिक कदम होते हैं जिसमें महिला हैं जहां अपने वर्ष कारेस्थल पर जहां काम कर रही हैं वो अपनी आवाज उठा सकते हैं उसमें प्राथमिक क्या कदम रहता है देखिए इसके लिए जरूरी है कि ऐसा नियूजग जिसके पास 10 या 10 से अधी करमचा हैं यह डिस्पले करना आवज चक हैं समय समय पर महिलाओं को ऐसी कमीटी के बारे में जानकारी देना और कमीटी की प्रक्रिया के बारे में अवगद कराना आवश चक है जिससे किसी भी पिडित महिला को अपने अनुपूर से वंचीत ना होना पड़े जिज़ों इस तरह क मामले हर नियोजन स्थल पर बनी हुई हैं और इनके मामलों का बड़े ही अच्छे तरीके से इनका निराकरण हुआ है क्योंकि इसमें एक बिल्खोली वेवस्थित वेवस्था बनाई गई है और एक सिविल नियाले को जिस तरह के अधिकार्था प्राफ्त है वो साइन कमिटियों को प्राफ्त है